दंगा और बलवा में क्या अंतर है? Affray यानी कि दंगा और राइटिंग मतलब बलवा, मतलब बलवा। ये डिफरेंस, और ये भी आप बी एन एस के थ्रू पढ़ रहे हैं, ध्यान दीजिएगा बी एन एस के थ्रू। हालांकि बी एन एस के थ्रू में कोई ऐसा नहीं अंतर अलग अलग, लेकिन जानते रहिए कि दोनों में क्या डिफरेंस है। ठीक है, पहला डिफरेंस जो सबसे इंपॉर्टेंट है, सेक्शन का डिफरेंस है। ये कहाँ डिफाइन किया गया है Affray को, कहाँ डिफाइन किया गया है? यस, सेक्शन एक सौ नब्बे ऑफ भारतीय न्याय संहिता डिफाइंस the Affray यानी कि दंगा। यानी भारतीय न्याय संहिता की धारा एक सौ चौरानवे में दंगे को परिभाषित किया गया है। ठीक है, आपको इस पे बहुत जल्दी वीडियो भी बनेगा, आप लोग ध्यान दीजिएगा। ठीक है, दंगे का अपराध कहाँ परिभाषित किया? एक सौ चौरानवे में बनाया गया है। और इसमें कहाँ डिफाइन किया गया है? हाँ, सेक्शन एक सौ इक्यानवे किसका? बी एन एस का। Define section एक सौ इक्यानवे ऑफ भारतीय न्याय संहिता डिफाइंस the rioting यानी कि बलवा को परिभाषित किया गया है। ठीक है, इसी वीडियो बनेगा अभी, ध्यान दीजिएगा आप लोग। अगला पॉइंट देखिए, नेक्स्ट पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट, और ये इसलिए बता रहे हैं क्योंकि ये पॉइंट, ये ये जो टॉपिक है आपके मेंस के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चाहे आप जुडिशरी दीजिए, हायर दीजिए, apo दीजिए, डिफरेंस बहुत जरूरी है। दूसरा क्या है, इसमें Affray के लिए दंगा के लिए कितने व्यक्ति होने चाहिए? कितने होने चाहिए? टू are more person, लेकिन कितने से ज्यादा नहीं होना चाहिए। मोर मतलब कितने से ज्यादा नहीं होना चाहिए, पांच से ज्यादा नहीं होना चाहिए, दो या दो से अधिक व्यक्ति। और यहाँ पे कितना होना चाहिए? कम से कम five or five or more than five. More than five का मतलब दस से ज्यादा नहीं होना चाहिए, कितने भी हो सकते हैं, पांच या पांच से अधिक लोग होने चाहिए। सेकेंड डिफरेंस है। ठीक है, अब अगला पॉइंट, तीसरा पॉइंट तीसरा पॉइंट ये है कि जो एफरे का ऑफेंस है वो पब्लिक प्लेस पे होता है, यानी कि the offence of affray is constituted in public place, यानी कि दंगा का अपराध लोक स्थान पे होता है, ये पब्लिक प्लेस पे होता है, पब्लिक प्लेस पे होता है, लोक स्थान पे होता है। लेकिन बलवा यानी राइटिंग कहाँ पे होता है? ये पब्लिक या प्राइवेट किसी पर भी हो सकता है, पब्लिक प्लेस या प्राइवेट प्लेस, प्राइवेट प्लेस पर भी हो सकता है। और उसके बाद इसमें क्या है, चौथा डिफरेंस, इसमें एक्चुअल फाइट होनी जरूरी है। एक्चुअल फाइट, ध्यान दीजिएगा, actual fight is necessary, actual fight is required, यानी कि वास्तविक लड़ाई होनी जरूरी है, केवल गाली गलौज से काम नहीं होने वाला है। क्यों नहीं वाला है? क्योंकि अभी आपने पढ़ा था कि जगन्नाथ साहू के केस में कोर्ट ने साफ साफ कह दिया कि दंगा का अपराध तब तक नहीं होगा जब तक दोनों जब तक उनके बीच में एक्चुअल फाइट यानी कि वास्तविक लड़ाई ना हो। सिर्फ गाली गलौज से दंगा का अपराध नहीं होता है। ये आप तीसरा चौथा अंतर है। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ पे बलवा के लिए जरूरी है कि सभी लोग पहले अनलॉफुल मेंबर हों, अनलॉफुल यानी कि इसमें सेक्शन एक सौ नवासी का होना जरूरी है, तभी बलवा होगा। ध्यान दीजिएगा, it means in the offence of rioting section one eighty nine is required, यानी धारा एक सौ नवासी इसमें शामिल होती है। यानी ऐसे लोग पहले विधि विरुद्ध जमाव के सदस्य होते हैं तब बलवाकारी कहलाएंगे, जब वो बल या हिंसा का प्रयोग करते हैं। ये जो चार डिफरेंस है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ मैंने इसमें बता दिया था जगन्नाथ साहू का केस, जगन्नाथ साहू का केस बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कहता है कि एक्चुअल फाइट तो दंगा के लिए होना जरूरी है, अगर एक्चुअल फाइट नहीं है तो एफरे यानी दंगा का अपराध नहीं होगा। इस बात को आप लोग समझ लीजिए, ठीक है। दंगा का दंगा एक सौ चौरानवे में नहीं पता है, उसी में दे दिया है, बी एन एस के उसी सेक्शन में दिया है। देखिए आप दूसरा क्लास देखिए, इसमें एक महीने की सजा है, एक हजार जुर्माना है। बेरट नहीं रखी हो क्या असमत?
दंगा में देखो, दंगा में दिया है, दंगा में एक मास वन नाइन्टी फोर का क्लास टू दिया गया है ना, इसमें सप्लाई दिया गया, ठीक है। हाँ, तो इसको आप लोग तैयार कर लीजिए, अच्छे से याद कर डालिए, इससे ज़्यादा याद नहीं करना है। तो दंगा, बलवा, विद्रोह, तीनों समझ में आ गया सबको अच्छे से? अगर आगे लिख पाएंगे लिख पाएंगे, अगर आ गया तो सभी लोग जो हाथ उठाइए अपना। इतना मेहनत से पढ़ते हैं, बताते नहीं कि आप लोग पढ़ने में इतने अच्छे हो गए हैं, हैं? आपके पढ़ने में इतना तेज होने के पीछे रीजन क्या है? आपकी मेहनत या आपका बेरेक्ट क्या है? कौन? मैं ऑप्शन दे रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। इतनी अच्छी तैयारी के पीछे आपके आपका कमाल है। ऑप्शन ए आपकी मेहनत, option A. Option B, option B, option B क्या है? आपका बेरेक्ट। ऑप्शन सी आलस, ऑप्शन डी एक एक गुड कोचिंग। क्या है? देखिए सबका आंसर डी है या किसी का आंसर ए या बी है? सबका आंसर डी है। ये सबसे अच्छा, क्योंकि आपको आराम से पढ़ने और खाने की सुविधा मिल गई है। आप आराम से पढ़िए, खाना खाइए, लिखना ना पड़े। इससे आपको समझ में आ रहा है साफ साफ, बार बार बोलना नहीं, लिखा हुआ देख सकते हैं, ये तो फायदा है। हम्म तो ठीक है, लिख डालिए सभी लोग। और ध्यान दीजिए, आपको डिफरेंस इसी तरीके से लिखना है, इसी तरीके से ज़्यादा नहीं लिखना है। अब आपको पैराग्राफ एकदम साफ साफ विजन क्लियर। अब जैसे एग्जाम आपकी कॉपी चेक किया, ध्यान दीजिए, अच्छा उसने देखा क्या, अच्छा वन नाइन्टी फोर, चलो वेरी गुड, इतने सेक्शन लिख दिया है। अब मतलब फाइव मार्क्स का है सपोज, ये फाइव मार्क्स का सपोज that है, फाइव मार्क्स सिंपल वर्ड में। अच्छा, two or more person is required, five or more than five required, ठीक। पब्लिक प्लेस पे होता है, ये दोनों पे होता है। एक्चुअल, अच्छा इसमें लीजिए पब्लिक प्लेस पे होता है plus public peace, public peace क्या होती है, डिस्टर्बेंस होती है, हाँ। और यहाँ पे ऐसी बात नहीं, यहाँ पे ठीक है। अब उसके बाद एक्चुअल फाइट होती है और यहाँ पे वो अनलॉफुल मेंबर होना जरूरी है। ये डिफरेंस पाँच चार लिख दीजिए, पाँच में चार नंबर मिलेगा, फोर मार्क्स मिलेगा।